पहला शमुएल अध्याए 10, कुलपद 27 तब शमुएल ने एक कुपी तेल लेकर उसके सिर पर उंडेला और उसे चूम कर कहा क्या इसका कारण यह नहीं कि यहोवा ने अपने निजभाग के उपर प्रधान होने को तेरा भी शेक किया है आज जब तु मेरे पास से चला जाएगा तब राहिल की कबर के पास जो बिनियामीन के देश के सिवाने पर सेलसा में हैं दो जन तुझे मिलेंगी और कहेंगी कि जिन गदियों को तु ढूनने गया था वे मिली हैं और सुन तेरा पिता गदियों की चिंता छोड़कर तुम्हारे कारण कोड़ता हुआ कहता है कि मैं अपने पुत्र के लिए क्या करूँ फिर वहां से आगे बढ़कर जब तु ताबोर के बांड व्रक्ष के पास पहुँचेगा तब वहां तीन जन परमिश्वर के पास बेतिल को जाते हुए तुझे मिलेंगे जिन में से एक तो बकरी के तीन बच्चे और दूसरा तीन रोटी और तीसरा एक कुप़ा दाक मधु लिये हुए होगा और वे तेरा कुशल पूछेंगे और तुझे दो रोटी देंगे और तु उन्हें उनके हाथ से ले लेना तब तु परमिश्वर के पहार पर पहुँचेगा जहाँ पलिष्टियों की चौकी है और जब तु वहाँ नगर में प्रवेश करे तब नबियों का एक डल उचे स्थान से उतरता हुआ तुझे मिलेगा और उनके आगे सितार, डफ, बांसली और वीना होंगी और वे नबूवत करते होंगी तब यहवा का आत्मा तुझ पर बल से उतरेगा और तु उनके साथ होकर नबूवत करने लगेगा और तु परिवर्तित होकर और ही मनुश्य हो जाएगा और जब ये चिनहन तुझे देख पड़ेंगे, तब जो काम करने का उसर तुझे मिले उसमें लग जाना क्योंकि परमेश्वर तेरे संग रहेगा और तु मुझे से पहले गिलगाल को जाना और मैं होम बली और मेल बली चड़हने के लिए तेरे पास आऊँगा तु साथ दिन तक मेरी बाट जोहते रहना तब मैं तेरे पास पहुँच कर तुझे बताऊंगा कि तुझे को क्या क्या करना है जियों ही उसने शमुईल के पास से जाने को पीट फेरी कियों ही परमेश्वर ने उसके मन को परिवर्टित किया और वे सब चिन उसी दिन प्रगट हुए जब वे उधर उस पहार के पास आए तब नबियों का एक दल उसको मिला और परमेश्वर का आत्मा उस पर बल से उत्रा और वह उनके बीच में नबुवत करने लगा जब उन सभी ने जो उसे पहले से जानते थे यह देखा कि वह नबियों के बीच में नबुवत कर रहा है तब आपस में कहने लगे कि कीश के पुत्र को यह क्या हुआ क्या शाओल भी नबियों में का है वहां के एक मनुष्य ने उत्तर दिया भला उनका पिता कौन है इस पर यह कहवत चलने लगी कि क्या शाओल भी नबियों में का है जब वह नबुवत कर चुका तब उचे स्थान पर चड़ गया तब शाओल के चाचा ने उस से और उसके सेवक से पूछा तुम कहा गय थे उसने कहा हम तो गदियों को धूंडने गय थे और जब हमने देखा कि वे कहीं नहीं मिलती तब शाओल के चाचा ने कहा मुझे बतला दे कि शाओल ने तुम से क्या कहा शाओल ने अपने चाचा से कहा कि उसने हमें निश्चे करके बताया कि गदियां मिल गई परन्तु जो बात शमुल ने राज्य के विशे में कही थी वह उसने उसको ना बताई तब शमुल ने प्रजा की लोगों को मिस्वा में यहुवा के पास बुलवाया तब उसने इसराइलियों से कहा इसराइल का परमेश और यहुवा यूं कहता है कि मैं तो इस्राइल को मिथर देश से निकाल लाया और तुम को मिथरीों के हाथ से और उन सब राज्यों के हाथ से जो तुम पर अंधेर करते थे छुड़ाया है परन्तुल। तुमने आज अपने परमेशर को जो सब विपत्तियों और कश्टों से तुम्हारा छुडाने वाला है तुछ जाना और उसे कहा कि हम पर राजा नुक्त कर दे इसलिए कि अब तुम गोत्र गोत्र और हजार हजार करके यहुआ के सामने खरे हो जाओ तब शमुएल सारे इफ्रैली गोत्रियों को समीब लाया और चिठ्थी बिन्यामीन के नाम गोत्र पर निकली तब वो बिन्यामीन के गोत्र को कुल कुल करके समीब लाया और चिठ्थी मत्री के कुल के नाम पर निकली फिर चिठी कीश के पुत्र शाउल के नाम पर निकली और जब वो ढूंडा गया तब ना मिला तब उन्होंने फिर यहवा से पूछा क्या यहां कोई और आने वाला है यहवा ने कहा हाँ सुनो वो सामान के बीच में छुपा हुआ है तब वे दोर कर उसे वहां से लाए और वो लोगों के बीच में खड़ा हुआ और वो कांधे से सिर तक सब लोगों से लंबा था शमुएल ने सब लोगों से कहा क्या तुमने यहवा के चुने हुए को दिखा है कि सारे लोगों में से कोई उसके बराबर नहीं तब सब लोग ललकार के बोल उठे राजा चिरंजीव रहे तब शमुएल ने लोगों से राजनीती का वर्णन किया और उसे पुस्तक में लिख कर यहवा के आगे रख दिया और शमुएल ने सब लोगों को अपने अपने घर जाने को विदा किया और शाउल गिबा को अपने घर चला गया और उसके साथ एक दल भी गया जिनके मन को परमेश्वर ने उभारा था परन्तु कई लुच्चे लोगों ने कहा यह जन हमारा क्या उधार करेगा और उन्होंने उसको तुछ जाना और उसके पास भेंट ना लाए तो अभी वह सुनी अनसुनी करके चुप रहा पहला शमुएल अध्याए 10, कुलपद 27 तब शमुएल ने एक कुपी तेल लेकर उसके सिर पर उन्डेला और उसे चूम कर कहा क्या इसका कारण यह नहीं कि यहोवा ने अपने निजभाग के उपर प्रधान होने को तेरा भी शेक किया है आज जब तु मेरे पास से चला जाएगा तब राहिल की कबर के पास जो बिन्यामीन के देश के सिवाने पर सेलसा में हैं दो जन तुझे मिलेंगे और कहेंगे कि जिन गदियों को तु ढूने ने गया था वे मिली है और सुन तेरा पिता गदियों की चिंता छोड़ कर तुम्हारे कारण कुढ़ता हुआ कहता है कि मैं अपने पुतर के लिए क्या करूँ फिर वहां से आगे बढ़ कर जब तु ताबोर के बांज व्रिक्ष के पास पहुँचेगा तब वहां तीन जन परमिश्वर के पास बेतिल को जाते हुए तुझे मिलेंगे जिन में से एक तो बकरी के तीन बच्चे और दूसरा तीन रोटी और तीसरा एक कुपा दाक मधु लिये हुए होगा और वे तेरा कुशल पूछेंगे और तुझे दो रोटी देंगे और तु उन्हें उनके हाथ से ले लेना तब तु परमिश्वर के पहार पर पहुँचेगा जहां पलिष्टियों की चौकी है और जब तु वहां नगर में प्रवेश करे तब नबियों का एक डल उचे स्थान से उतरता हुआ तुझे मिलेगा और उनके आगे सितार, डफ, बांसली और वीना होंगी और वे नबुवत करते होंगी तब यहावा का आत्मा तुझ पर बल से उतरेगा और तु उनके साथ होकर नबुवत करने लगेगा और तु परिवर्तित होकर और ही मनुश्य हो जाएगा और जब ये चिनहन तुझे देख पड़ेंगे तब जो काम करने का उसर तुझे मिले उसमें लग जाना क्योंकि परमेश्वर तेरे संग रहेगा और तु मुझे से पहले गिलगाल को जाना और मैं होम बली और मेल बली चड़ाने के लिए तेरे पास आऊंगा तु साथ दिन तक मेरी बाट जोते रहना तब मैं तेरे पास पहुँच कर तुझे बताऊंगा कि तुझे को क्या क्या करना है जियों ही उसने शमुएल के पास से जाने को पीट फेरी क्यों ही परमेश्वर ने उसके मन को परिवर्टित किया और वे सब चिन उसी दिन प्रगट हुए जब वे उधर उस पहार के पास आए तब नब्रश्वर ने परिवर्टित किया